आगे का समय आपके हाथों में सौंपते हैं। प्रार्थना यीशु के नाम से मांगते हैं, आमीन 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 आमीन।
जय मसीह की सबको, प्रभु सभी को बहुत आशीष दे। खुदा का धन्यवाद, खुदा ने हमें आज का नया दिन दिखाया।
इसी बात बोलने का मौका।
हाँ।
जय मसीह ब्रदर जी।
जय मसीह की, जय मसीह की, जय मसीह की। अमन सिस्टर आप कुछ कह रहे थे?
हाँ जी हाँ जी भैया, मैं ना आज दीदी के घर आई हूँ। इनके बेटे बहू का आज पहला सालगिरह है, बहू इधर ही बैठी हुई है, तो मैं चाहूँगी कि इनके लिए आप प्रार्थना कर दीजिएगा।
अच्छा
संजना नाम है और बेटे का नाम दीपक है।
गोदी भर दो।
जी, ओके, चिंता मत करो, मीटिंग में जुड़े हो ना लास्ट तक?
हमारे घर में एक नन्हा मुन्ना
हाँ जी हाँ जी।
ठीक है, बस ठीक है, ठीक।
भैया आपका माइक ऑफ है।
अच्छा हाँ, सॉरी सॉरी। हाँ, जय मसीह की सबको, प्रभु का धन्यवाद। चिंता मत करो मत सिस्टर, अभी इनके लिए प्रेयर होगी। अभी वचन में चलते, लास्ट में प्रेयर करें, कोई दिक्कत तो नहीं है ना? अब तब तक वचन सुने, है ना? वेरी गुड।
हाँ जी ठीक है ठीक है भैया, थैंक यू.
हाँ जी, हाँ जी। हाँ, प्रभु का धन्यवाद। खुदावंद बहुत आशीष दे वैशाली बहन आपको और अपराजिता बहन आपको भी। खुदा बहुत बरकत दे कि आप लोगों ने हैंडल किया, प्रभु की आत्मा के द्वारा मदद की। Thank you Jesus. एक प्रार्थना में चलते हैं। प्लीज जो लोग अपना वीडियो चालू कर सकते हैं प्लीज जरूर चालू करने की कोशिश करें, ठीक है। अगर कोई बहुत ज्यादा इमरजेंसी बिजी है तो वो अपना बंद कर सकते हैं, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। पवित्र आत्मा जी, हम आपका स्वागत करते हैं। Welcome you HolySpirit. अपने आप को, मेरी पत्नी, मेरे बच्चे को, तेरे सभी बेटा और बेटी को, हम सबको तेरे लहू में सील करते हैं, ढांपते, छिपाते, कवर करते हैं। अब्बा मालिक, आपने हमें मौका दिया प्रभु पिता, आपने हमें अनुग्रह दिया कि हम फिर से इकट्ठे हो सके तेरी उपस्थिति में, तेरी संगति में। परमेश्वर, हम तेरा धन्यवाद करते हैं। जहाँ कहीं भी, जिस भी एरिया में जो तू चाहता है आज हमारी जिंदगी में करना, प्रभु वो तू करना। सब बातों में, सब चीजों में तेरी सीधी इच्छा पूरी होने पाए, तेरा आत्मा अगुवाई करे। धन्यवाद देते हैं यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम से हम इस प्रार्थना को मांगते हैं। Welcome you HolySpirit. आमीन, आमीन, आमीन। प्रभु जी आप बोलिए आमीन। तो शुरुआत करते हैं। अगर हो सके नहीं, एक काम करो, जिसके पास पवित्र बाइबल अपनी मोटी वाली बाइबल निकाल लो, और जिसके पास नहीं है तो अपने फोन वाली बाइबल भी खोल सकते हैं। लेकिन जिसके पास मोटी वाली बाइबल है और निकाल सकता है तो वो निकाले, ठीक है। इतने में हम लोग आगे बढ़ते हैं। आज हम वचन पढ़ेंगे लूका की पुस्तक ग्यारहवां अध्याय। मैं आज सुबह पढ़ रहा था, कुछ एक छोटी सी वीडियो भी बनाकर आप लोगों को सेंड करी थी। किन किन लोगों ने वो वीडियो देखी, मुझे हाथ वाले बटन पे क्लिक करके बताओ, जो मैंने ग्रुप में सेंड करी थी।
भैया कौन सा वीडियो? हम थोड़ा सा बाइबल आने चले गए थे।
लूका की पुस्तक में वो दुष्ट आत्मा वाली जो केस था, दुष्ट आत्मा के प्रति जो बातें थी।
सिर्फ एक जने ने, कितने सात जनों ने लोग, आठ, सिर्फ सात जनों ने देखी थी। चलो कोई बात नहीं, लेकिन कोशिश करो कि आप लोग अपना ग्रुप के अंदर भी कई बार बहुत सी चीज़ें हमें ऐसी मिलती हैं, बहुत सी क्या, बहुत इंपॉर्टेंट बातें, रेवलेशंस, प्रकाशन, प्रभु की वाणी हमें ऐसी मिलती है जिसके द्वारा हमारी लाइफ में बहुत बड़े-बड़े डिसीजन मेकिंग हम कर सकते हैं और हमें अच्छे चुनाव करने के लिए परमेश्वर अनुग्रह देता है, सावधानी के लिए अनुग्रह देता है, है ना? ध्यान रखना। बहुत से लोग, बड़े-बड़े लोग सोचते हैं, अब मैंने सुना है, पता नहीं अंबानी है कौन है ये व्यक्ति, कि कुछ भी करने से पहले आ, मतलब बहुत कुछ बड़े-बड़े काम करने से पहले ही अपने मेन पंडित से पूछता है, है ना? लेकिन हमारे पास तो सर्वशक्तिमान खुदा है, वो तो आपको बिना पूछे ही आपको बता रहा है। लेकिन बात यह है कि अगर आप खुद सुनना चाहो, खुद देखना चाहो, खुद परखना चाहो कि मुझे क्या करना चाहिए, कहाँ नहीं जाना चाहिए, क्या करना चाहिए, किन बातों की वजह से घाटे में है, समस्या में, परेशानी में, प्रॉब्लम्स में है, जब परमेश्वर आपको खुद से बताना चाह रहा है, अगर हम खुद नहीं कर रहे तो उसमें हमारी गलती है। नहीं तो कई बार हम खुदा से बोलते हैं या तो खुदा तूने ऐसा कर दिया, या तो परमेश्वर के अलावा फिर या तो शैतान पर दोष लगाते हैं, या शैतान ने ऐसा कर दिया, या मनुष्य पर दोष लगाते हैं, अगर हमें कोई रास्ता नहीं मिलता तो, है ना? तो परफेक्ट कोई नहीं है, गलती हम सबसे हुई है, लेकिन आगे से हम सभी लोगों को ध्यान रखना है, ठीक है? जो लोग नहीं देखते वो देखें, ठीक है? आप लोगों की छुटकारे की बातें होती हैं, आप लोगों की उन्नति तरक्की की बातें होती हैं। और मुझे ये बताओ, जो अपने दोनों तीनों भाई बहन अपना ये जो ग्रुप के अंदर अपना रोज की रोटी सेंड कर रहे हैं, वचन सेंड कर रहे हैं, वो लोग कितने कितने लोग उसको सुनते हैं? हाथ वाले बटन पे क्लिक करो, कौन कौन लोग सुनते हैं? अच्छा, लगभग बीस बाईस से ऊपर, लगभग बीस से ऊपर लोग सुनते हैं और कुछ लोग अभी जुड़ नहीं पाए, हो सकता है उनमें से ही बहुत से लोग सुनते हो। ठीक है, बहुत अच्छी बात है कि आप लोग सुन रहे हो। खुदावंद आप लोगों को बहुत ब्लेस करे। पता है, अगर आप सुनोगे तो सुनाने वाले को भी अच्छा लगेगा और वो भी ब्लेस होंगे कि खुदा कोई हमें सुन रहा है और सच में हम किसी के लिए आशीष का कारण बन रहे हैं। क्योंकि एक टाइम फिर आपका भी आएगा कि जब आप सुनाओगे तो लोग सुनेंगे। क्यों? क्योंकि आपने भी सुना है। हालेलुया। चलो हम लोग आगे बढ़ते हैं। Thank you Jesus. आज ज़्यादा कुछ नहीं, कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ मन में आई थी और जब मैं वचन पढ़ रहा था आज मॉर्निंग में, तो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ खुदा बाप ने पढ़ाई, मेरे को शिक्षा दी इस बात की। ग्यारहवां अध्याय लूका की पुस्तक, वचन डाल देना जो कोई डाल सकता है, चाहे दस बार डालो चाहे बारह बार डालो, लेकिन डाल देना, कोई भी डालो। लूका की पुस्तक ग्यारहवां अध्याय अगर हम पढ़े उसकी बीस आयत से लिखा है, परंतु यदि मैं परमेश्वर की सामर्थ्य से दुष्ट आत्माओं को निकालता हूं तो परमेश्वर का राज्य तुम्हारे पास आ चुका है।
पहुंचा है। जब बलवंत मनुष्य, ध्यान समझना, 21वीं आयत से हमारा मेन चीज शुरू होता है। जब बलवंत मनुष्य, गॉड ब्लेस यू बेटा, खुदा बहुत आशीष दे आप लोगों को। जब बलवंत मनुष्य हथियार बांधे हुए अपने घर की रखवाली करता है, जब बलवंत मनुष्य हथियार बांधे हुए अपने घर की रखवाली करता है, यहाँ पर किसकी बात हो रही है? यहाँ पर एक मनुष्य की बात हो रही है। बलवंत किस चीज में बलवंत? जो आत्मिकता में बलवंत है, जो लाइफ के हर एक एरिया में बलवंत है, उसको बलवंत कहा जा रहा है। जो आत्मा में, परमेश्वर की आज्ञा पालन में और शत्रु को गिराने में बलवंत है, ये उसके विषय में कहा जा रहा है। पहले तो हमें ये पता होना चाहिए कि हम बलवंत है भी या नहीं, किस एरिया में हम कमजोर थे, है ना। अगर हमें हमारी कोई कमजोरी दिखाई दे रही तो ऐसा हो सकता है कि उस एरिया में हम कमजोर थे और कमजोरी की वजह से वहां पर शैतान Attack कर सकता था, तो उस वाले एरिया के अंदर हम बलवंत नहीं है। अब जहां पर बलवंत नहीं है उनकी तो बात छोड़ ही दो, लेकिन जहां पर जो बलवंत है उनके बारे में भी परमेश्वर का वचन आज हमें सावधान करता है। जब बलवंत मनुष्य हथियार बांधे हुए, कौन से हथियार? जब हम पढ़ते हैं पीछे छठा अध्याय, उसमें लिखा है अपने सारे हथियार बांध लो, है ना। ये वो वाले हथियार नहीं है जो मनुष्य से लड़ने के हैं, ये आत्मिक युद्ध के हथियार हैं, ठीक है, जिसमें हमारी रक्षा के भी, सुरक्षा के भी, वार करने के भी हैं, ठीक है। लिखा है जब बलवंत मनुष्य हथियार बांधे हुए अपने घर की, अपना घर, आपका अपना घर कौन सा है? अगर आप एक बलवंत व्यक्ति हो तो आपका अपना घर कौन सा है? पवित्र आत्मा हमारी मदद करे। हमारा बलवंत, हम बलवंत है तो हमारा अपना घर कौन सा है? हमारा अपना घर है जिस लोगों के साथ हम जुड़े हुए हैं, जिस घर में हम रहते हैं, जिन कलीसियाओं में हम जाते हैं, जिन चर्चेस में हम जाते हैं, जिन मीटिंग्स में हम जुड़े हुए हैं, जो आपको शिक्षा देते हैं, जिनको आप शिक्षा देते हो, जो आपके अंडर में है या आप जिनके अंडर में हो, या आपके हाथों में जिनके प्रति जिम्मेदारियां हैं, या आप जिनके हाथों में जिम्मेदारियां बन के खड़े हो, है ना। ये आपका फर्ज। जिस प्रकार से पतरस के लिए, म-, पतरस की दृष्टि, पतरस को देखा जाए, जब पतरस बंधनों में था तो उस समय कलीसिया ने लौ लगाकर प्रार्थना करी थी, तो उस समय वो कलीसिया के लिए पतरस एक घर था, है ना। पतरस एक घर है, मतलब आप लोगों के लिए एक जिम्मेदारी है, जिस किसी के साथ भी आप जुड़े हुए हो, आपके हाथ में वो जिम्मेदारी है। और लिखा है किस भी आयत में, अपने घर की रखवाली, आपके हाथ में वो जिम्मेदारी कि आप उस व्यक्ति की, उस मनुष्य की, उन घरों की, उन सेवकाइयों की, उन कलीसियाओं की, उन लोगों की रखवाली कर सको बेस्ट तरीके से। हालेलुया। तो उसकी संपत्ति बची रहती है। लिखा है जब बलवंत मनुष्य, आप में से किसको लगता है कि मैं बलवंत हूं? जिसको लगता है बलवंत हूं वो हाथ वाले बटन पे क्लिक करे। जिसको लगता है कि मैं बलवंत हूं, किसी भी एरिया में अगर आप बलवंत हो, 100 में से अगर आप 10 भी एरिया में अगर बलवंत हो ना, तो वो, वो लोग हाथ वाले बटन पे क्लिक करना। जिसको लगता है कि हाँ प्रभु मैं बलवंत हूँ, किसी ना किसी एरिया में तो हूँ, चाहे प्रार्थना हो सकती है, चाहे आराधना हो सकती है, चाहे वचन पढ़ना हो सकता है, चाहे संगति करना हो सकता है, चाहे आज्ञा पालन, चाहे प्रेम करना, चाहे कितना भी सहने में बलवंत हो आप, है ना? कितने सारे लोग बलवंत हैं, देखो वेरी गुड, 26 लोग, 28 लोग, लगभग बहुत सारे लोग हैं। बहुत से लोग शायद क्वेश्चन हो सकता है मन में किस प्रकार के बलवंत, है ना? लेकिन आप में से हर कोई बलवंत है किसी ना किसी एरिया में। कोई अपना काम करने में बलवंत है, कोई सुसमाचार सुनाने में, कोई आराधना करने में, कोई प्रार्थना करने में बलवंत है, है ना? कोई किसी से प्रेम करने में, क्षमा करने में, दया करने में बलवंत है। तो अब हम इस बात को ध्यान से पढ़ें तो परमेश्वर कह रहा है कि जब बलवंत मनुष्य हथियार बांधे हुए अपने घर की रखवाली करता है तो उसकी संपत्ति बची रहती है, उसकी संपत्ति बची रहती है। मतलब अगर आप बलवंत बनकर अपने लोगों की, जैसे अभी प्रेयर हुई थी ना, आप लोगों ने हमारे चैनल, हमारे लिए प्रेयर करी, हम लोगों के लिए आप लोग प्रेयर्स करते हो, चैनल के लिए प्रेयर्स करते हो, है ना? प्रभु के वचन में लिखा है हम मसीह के देह हैं, हम कलीसिया हैं, हम मसीह के देह हैं, हम प्रभु के लोग हैं, प्रभु की सेवा के, प्रभु की देह हैं। तो इस एरिया के अंदर परमेश्वर हमें ये जिम्मेदारी देता है कि जिस भी लोगों के साथ हम जुड़े हुए, जिसके भी अंडर में है या हमारे अंडर में जो है वो हमारा घर है, तो ये हमारी जिम्मेदारी है कि हम उन परिस्थितियों में हम जय पाएं और हर एक एरिया में बलवंत होने के नाते हम सब चीजों में नियंत्रण करें, कंट्रोल करें। हालेलुया। एक सेकंड रुको।
माइक बंद हो गया भैया।
हाँ हाँ, मैं प्रेयर कर रहा था, प्रेयर कर रहा था मैं, चिंता मत करो, प्रेयर कर रहा था। Thank you Jesus. हाँ, तो अब इसकी अगली आयत अगर हम पढ़ते तो उसमें साफ हमें पता चलता है, पर जब उससे बढ़कर कोई और बलवंत चढ़ाई करके उससे जीत लेता है तो उसके वे हथियार जिन पर उसका भरोसा या छीन लेता है। एक सेकंड लाइन पर रहना, ठीक है, एक सेकंड अभी आता हूँ। हाँ, थैंक यू HolySpirit. कुछ इंपॉर्टेंट था इसलिए मैं थोड़ा सा रुक गया था, है ना। तो इस बात को हमें ध्यान रखना है कि जो भी जिम्मेदारी हमारे हाथ में दी गई है, अगर हम अपने आप को बलवंत समझते हैं तो हमें रखवाली करनी है। बहुत बार हमें ये मालूम है कि हम ये एरिया हमारा है, ये जिम्मेदारी हमारी, तो वहां पर हम रखवाली नहीं कर रहे, तो उसका मतलब हम कमजोर हैं, हम कमजोर हैं और हम गलत कर रहे हैं, अपनी जिम्मेदारी सही से नहीं निभा रहे हैं। लेकिन अगर हम इसकी अगली आयत पढ़ते लिखा है, पर जब उससे बढ़कर कोई और बलवंत चढ़ाई करके उसे जीत लेता है, मतलब मान लो मेरे सामने एक लड़का है या मेरे सामने कोई बहन है, अब वो है सौ परसेंट बलवंत है, अपनी ज़िम्मेदारी निभाने में, पवित्रता में चलने में, आज्ञा पालन करने में, युद्ध लड़ने में, बहुत सी चीज़ों में बलवंत है। लेकिन हो सकता है उसकी ज़िंदगी में कोई एक पार्ट ऐसा हो कि जिस एरिया में वो कमज़ोर थी, जिस एरिया में वो कमज़ोर थी, तो वहीं से मैंने वहीं से मैंने उसको कमज़ोर करना शुरू कर दिया। उदाहरण के तौर पर समझना, अगर कोई शैतान है, कोई दुष्ट आत्मा है, अगर वो व्यक्ति, वो दुष्ट आत्मा अगर किसी भी व्यक्ति के ऊपर बलवंत हो रही थी, मान लो एक दुष्ट आत्मा ने किसी बहन की, किसी भाई की कोई ब्लेसिंग को चुरा लिया, आशीषों को चुरा लिया, चंगाई को चुरा लिया, छुटकारे को चुरा लिया, शांति को चुरा लिया, चैन को चुरा लिया, विश्राम को चुरा लिया, आ, आ, आराम को चुरा लिया, उस दुष्ट आत्मा ने उन विश्वासियों की ज़िंदगी में से वो महिमा की बातें चुरा ली। क्यों चुरा ली? क्योंकि जो विश्वासी थे वो बलवंत नहीं थे। लेकिन उन विश्वासियों से बलवंत कौन था? ध्यान से सुनना, उन विश्वासियों से बलवंत कौन था? उन विश्वासियों से बलवंत वो शैतान था, वो दुष्ट आत्माएँ थी। इसलिए लिखा है, अगर हम ध्यान से पढ़े, तब वह, हाँ बाईसवीं आयत में, पर जब उससे बढ़कर, अब उस विश्वासी से बढ़कर जो बलवंत है, जो बलवंत है, जो अधिकार से मतलब अपने सामने वाले व्यक्ति को लूट लेता है, जीत लेता है ना, तो सामने वाला व्यक्ति उसका दास बन जाता है। इस बात को हमेशा याद रखना। पुराने टाइम पे जब राजा महाराजा लोग लड़ते थे ना, तो उस समय एक राजा ने दूसरे राजा को मार दिया, तो जो राजा की हत्या की गई, जिस राजा को मार दिया गया, तो उस राजा का सब कुछ जीतने वाले राजा के अंडर में हो जाता है। क्यों? क्योंकि जिसने शत्रुओं को मार दिया है, जिस राजा ने सामने वाले व्यक्ति राजा को मार दिया है, तो वो मारने वाला राजा बलवंत है, मार खाने वाला राजा हार गया है, थक गया है, खत्म हो गया है। तो इसी प्रकार से परमेश्वर आपको मुझे यहाँ पर इस एरिया में कनेक्ट करना चाहता है, जिस भी एरिया के अंदर, उदाहरण के तौर पर अगर कोई भी दर्द या पीड़ा या कोई घटी या कोई बीमारी, कोई आँसू या कोई भी ऐसी दुष्ट आत्मा अगर आपकी जिंदगी में बलवंत हो रही थी, तो उसका मतलब आप कमजोर पड़ रहे थे। अब पता चल रहा है कि कौन बलवंत है, वचन का अधिकार आपके पास है। शैतान वचन को जानता है लेकिन पालन नहीं करता, इसलिए वो शैतान है। अब हम वचन को पालन, वचन को जानने के बाद भी पालन नहीं करे तो उसका मतलब शैतान के लिए द्वार खोल रहे थे। अब बलवंत कौन है? प्रभु ने कहा है, प्रभु के सामर्थ, प्रभु के वचन में, उसकी आज्ञाओं में, उसकी बहुत सी बातों में, महिमा की बातों में बलवंत बनो। पर जब उससे बढ़कर कोई और बलवंत चढ़ाई करके, मान लो एक दुष्ट आत्मा ने किसी बहन की ब्लेसिंग छीन ली, किसी का बच्चा छीन लिया, किसी की आशीष ले ली, किसी को प्रेग्नेंट नहीं होने दिया, किसी को नौकरी नहीं लगने दी, किसी की शादी नहीं होने दी, किसी को चंगाई नहीं पाने दी, किसी को छुटकारा नहीं पाने दिया, किसी की आ, किसी को मेल मिलाप नहीं करने दी, किसी को नौकरी बिजनेस नहीं करने दिया, कुछ भी ऐसी परिस्थितियाँ थी।
है ना, या बढ़ने नहीं दिया किस आत्मिक रूप में, शारीरिक रूप में, फाइनेंशियली, स्पिरिचुअली, सोशल लाइफ के किसी भी एरिया में बढ़ने नहीं दे रही वो दुष्ट आत्मा। तो उस दुष्ट आत्मा से अगर उससे उस दुष्ट आत्मा से ज्यादा बलवंत अगर मैं हूं या अगर आप हो, तो आप उस दुष्ट आत्मा से वो सब कुछ छीन सकते हो। तो क्योंकि ये वचन बता रहा है, जब पर जब उससे बढ़कर, अगर उस दुष्ट आत्मा से बढ़कर अगर आप या मैं बलवंत चढ़ाई करके अगर उस दुष्ट आत्मा को हरा दे और जो भी उसने दूसरों का छीना था अगर उससे हम छीन लें, तो उसके वे हथियार, जिस जिन हथियारों के कारण वो दुष्ट लड़ता था, जिन हथियारों के कारण वो दुष्ट गिराता था, जिन हथियारों के कारण दुष्ट के गिराने का हथियार क्या है? व्यभिचार, घमंड, चुगली, निंदा, लड़ाई, फूट, विधर्म, ढा, मतवालापन, लीला क्रीड़ा, ईर्ष्या, कुड़कुड़ाहट, बुड़बुड़ाहट, झटक्रोध करना, लीला क्रीड़ा, अभिलाषाएं तरह तरह की, ये शैतान के हथियार थे, है ना। घमंड, लालच, ईर्ष्या, ये शैतान के हथियार थे। तो उन हथियारों के ऊपर हम लोग तब जय पा सकते हैं अगर हम शैतान से ज्यादा बलवंत हैं। ये हमारे कामों के द्वारा पता चलेगा। जैसे तो उसके वे हथियार जिन पर उसका भरोसा था, शैतान ने तो सोचा था कि मैं इसको लालच के द्वारा गिरा दूं, घमंड के द्वारा गिरा दूं, व्यभिचार के द्वारा गिरा दूं, लेकिन शैतान उस अपने से बड़े बलवंत परमेश्वर के अभिषिक्त को नहीं गिरा सका। वरन उस परमेश्वर के सामर्थ्य अभिषिक्त ने उस शैतान की सारी अधिकार, अधिकाई को, अधिकारों को लूट लिया। यीशु मसीह ने शैतान को लूट लिया है। समझना इस बात को। अगर हम नीति वचन पढ़े तो उसमें लिखा है, जब चोर पकड़ा जाएगा तो सात गुना वापस उसको भरकर देना पड़ेगा, वरना उसका घर का भी सारा धन खाली कर लिया जाएगा। खुदा बाप ने लूट लिया। हालेलुया। तो अब यीशु इतना सामर्थ्य बलवंत निकला कि उससे बढ़कर कोई बलवंत हुआ ही नहीं। लेकिन एक चीज है, बोलो उससे बढ़कर बलवंत कौन है? सोच कर देखो, ये आपके लिए क्वेश्चन है छोटा सा। उससे बढ़कर बलवंत कौन है? यीशु से बढ़कर बलवंत कौन है? किस वचन के अनुसार हम बता सकते हैं दो शब्दों में? किसी के पास आंसर है इसका? आप लोगों के पास होना चाहिए। यीशु से बढ़कर बलवंत कौन है? वचन क्या कहता है? दो शब्दों में कोई वचन बताए अगर किसी के पास है तो, नहीं तो हाँ हाथ खड़ा करें, मैं बताता हूं नाम। चलो वैशाली बहन आप बताओ।
जय मसीह ब्रदर जी। और यूहन्ना में लिखा है, मुझे वर्स याद नहीं आ रहा है कि मुझसे भी तुम बड़े बड़े काम करोगे।
वेरी गुड, वेरी गुड, बस बस बस, हाँ ये वचन मेरा भी मन में आ रहा था। Very good, good job. Chiranjeet sister आप बताओ।
यस, परमेश्वर को पर्वत पर ले गया। उसने बोला कि जैसे कि परमेश्वर को पर, परताने लगा कि ये रोटियों को कहो कि ये पत्थर को कहो कि रोटियां बन जाए, तो परमेश्वर ने वचन के द्वारा ही उसका सामना किया।
बस बस बस, वेरी गुड, बस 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 बस,
परमेश्वर ने हमें यस हमें सामर्थ्य दिया कि वचन के द्वारा उसे हराना चाहिए। हमारा वचन में विश्वास मजबूत होना चाहिए।
very good, very good, very good, बस बस, हाँ।
प्रियंका सिस्टर आप बताओ जल्दी से, फिर आपके बाद अपराजिता बहन, जल्दी बताओ।
जय मसीह भैया। हम लोग हैं जो धर्मी जन, जो वचन के रास्ते, पिता के रास्ते पर चलते हैं, एकदम पूरे इसके नियमों का पालन करते हैं, तो वो यीशु से भी बड़े बड़े काम करेंगे।
अपराजिता बहन, वेरी गुड। प्रियंका बहन आपने बताया, बहुत बढ़िया, God bless you.
यीशु मसीह ने कहा, देखो मैंने तुम्हें शत्रु के सारे सामर्थ्य पर मैंने तुम्हें अधिकार दिया है, सांप और बिच्छुओं को रौंदने का अधिकार दिया है।
Very good, good job, clapping करो। ये जो आंसर मिले ना, इसमें एक चीज और है, इस चीज को भी जोड़ना है। एक नहीं कई सारे वचन हैं। अगर हम पढ़ते हैं, हमें किस पर बलवंत होना है? हमें समस्या पर बलवंत होना है, है ना? समझ लो कोई जुकाम था, कोई रोग था, हमें उसके ऊपर बलवंत होना है। लेकिन खुदा हमें किस पर बलवंत करता है? जुकाम देने वाले के ऊपर बलवंत करता है। समझ रहे हो? जैसे अपराजिता बहन ने एक वचन बोला, हमें शत्रु की दो सामर्थ्य पर अधिकार दिया है, आधी सामर्थ्य पर अधिकार दिया है, आधी या थोड़ी या दो या एक। शत्रु की हमें परमेश्वर ने सारी सामर्थ्य पर अधिकार दिया है, है ना? शत्रु की सारी सामर्थ्य पर यहोवा ने, पाक खुदा यीशु मसीह ने हमें अधिकार दिया है, सारी। और दूसरा, वैशाली ने बहन ने वचन बोला कि मैं तुमसे सच सच कहता हूं, यूहन्ना चौदह बारह में लिखा है कि जो काम मैंने किए, जो मुझ पर विश्वास करते हैं, जो काम मैंने किए वो तुम भी करोगे, वरन मुझसे भी बड़े बड़े कार्य करोगे। सोचो, खुदा ने बोल दिया साहब मुझसे बड़े बड़े कार्य करोगे, तो हम यीशु से बढ़कर नहीं है बलवंत, लेकिन अपनी बलवंतता को नहीं समझ पा रहे। एक और चीज ध्यान से समझना, यीशु ने कहा मैं पिता में हूं, पिता मुझमें है, जो मुझसे प्रेम करता है और मेरी आज्ञाओं का पालन करेगा, मैं और पिता उसमें वास करेंगे। जो मेरा है वो तेरा है और तुझ में मेरी महिमा प्रकट हुई है। एक वचन और, कि जिसके पास पवित्र शास्त्र का वचन पहुंचा, मैंने कहा कि तुम ईश्वर हो। है ना बलवंत? जब खुदा बाप ने हमें ईश्वर ही बना दिया और हम ईश्वरों का परमेश्वर पिता परमेश्वर है, तो हमें किस बात का डर होना चाहिए? एक बात का डर होना चाहिए कि परमेश्वर के हाथ में है वो अधिकार जो नरक में प्राणों को डाल सकता है। उससे हमें ये डर रखना चाहिए कि खुदा हमसे कोई ऐसी गलती ना हो कि हम नरक जाएं, है ना? और एक और चीज, और भी वचन है बहुत सारे, यशायाह बाईस के अंदर हम पढ़ते हैं, बाईस अध्याय में बांधे और खोलने वाला, मत्ती अठारह अध्याय, मत्ती सोलहवीं आयत में भी अगर हम पढ़, सोलहवें अध्याय, पता नहीं सोलहवीं आयत, मत्ती अठारह का अठारह में, और यिर्मयाह पहला अध्याय उसकी पांचवी आयत से लेकर दसवीं आयत में, यहोशू पहला अध्याय एक से लेकर आठ नौ दस तक, है ना? बहुत सारे अधिकार हैं, बहुत सारी बातों के द्वारा खुदा बाप ने हमें अधिकार दे दिया। प्रभु ने यह भी कह दिया, स्वर्ग तो यहोवा का है, पृथ्वी मैंने मनुष्य को दे दी है, मैंने तुझे दे दी है, है ना? शैतान कहाँ आया था? पृथ्वी पर डोलते डालते आया था। अरे शत्रु के ऊपर ही हमें अधिकार मिल गया है। आमीन। अब परमेश्वर यीशु मसीह ने कह दिया है कि तुमने तो मैंने अपने से ज्यादा बढ़कर अधिकार दे दिया है। यीशु ने तो छुआ था लोगों को, यीशु मसीह में से सामर्थ निकली थी, लेकिन पतरस की परछाई से लोग चंगे हुए थे। समझ रहे हो?
हम पढ़ते हैं, अगर हम जाने इसको गहराई में जाने, जो काम यीशु ने किए वो भी करे थे चेलों ने, और उससे बड़े बड़े भी काम करे थे। अगर हम पढ़े, इसकी बाईसवीं आयत में लिखा है, पर जब उससे बढ़कर कोई और बलवंत चढ़ाई करके उसे जीत लेता है, मगर मान लो आपके सामने कोई दुष्ट आत्मा थी, वो दुष्ट आत्मा एक लड़की एक लड़के के अंदर से कह रही थी, मैंने इसकी जिंदगी को बर्बाद कर दिया, मैंने उसको प्रेग्नेंट नहीं होने दिया, मैंने इसके पति को इससे दूर रखा, या मैंने इसकी शांति चुरा ली, विश्राम आराम चुरा लिया, इनके बीच में लड़ाई दंगे डाले, कोई सी भी दुष्ट आत्मा आपके सामने थी और आप प्रार्थना कर रहे हो और वो दुष्ट आत्मा उस स्त्री या पुरुष के अंदर से निकलकर कह रही है, तो उस समय वो दुष्ट आत्मा जो कह रही है वो इसलिए कह रही है क्योंकि उसको पता चल गया है कि आप उससे बढ़कर बलवंत हो और आपके पास वो सामर्थ्य है कि आप उस दुष्ट आत्मा को निकाल सको। समझ रहे हो? उदाहरण के तौर पर अपराजिता की बेटी है, अपराजिता की बेटी है। अब अपराजिता बहन की, मान लो आपकी छोटा बच्चा है कोई, घर में छोटा है, सबके सबसे बोल रहा हूँ, घर में कोई छोटा था, उसके हाथ में फोन लग रहा था। अब वो बच्चा घर की चौखट पर बैठा हुआ था। अब उससे थोड़ा सा दो चार सात आठ साल बड़ा लड़का था जो पांचवी छठी में पढ़ता होगा, वो लड़का उस लड़की से मतलब बच्चे से फोन छीनकर जाने लगा, फोन छीनकर जाने लगा। तो इतने में किसने पकड़ लिया? अर्पित भाई ने देख लिया। अर्पित भाई ने उसके बाल पकड़ के उसको घुमा दिया, वही क्या कर रहा है, समझ रहे हो? अर्पित भाई ने उसको पकड़ लिया। तो इतने में होता क्या है, तो वो जो लड़का था जो फोन लेकर भाग रहा था बच्चे का, अर्पित भाई ने उसके बाल पकड़ लिए, इतने में उसने फोन छोड़ दिया। कुछ ऐसा ही होता है दुष्ट आत्माओं के साथ। जो बलवान है उस व्यक्ति से बलवान है, जो उन दुष्टात्माओं से बलवान है, उनके सामने दुष्ट आत्माएं थरथर कांपती है। अगर उस बच्चे को कोई पुलिस वाला पकड़ लेता, उसके पास उसके पास और बड़ा अधिकार था, है ना, उस पुलिस वाले के पास और बड़ा अधिकार है, हो सकता है तो वो बच्चा सूसू कर देता पैंट में, समझ रहे हो? कि कुछ कुछ दुष्ट आत्माएं थरथर कांपती हैं। अब वो दुष्ट आत्मा क्या करती है, यीशु परम प्रधान परमेश्वर के पुत्र, हमें नरक कुंड में ना डाल, हमें जेल में मत डाल, समझ रहे हो उदाहरण के तौर पर। तो जैसे ही अर्पित भाई ने उससे फोन छीना, अर्पित भाई के मन में आया इसने अभी उसका फोन चुराएगा और मैं इसकी जेब चेक करता हूं क्या क्या है। देखा तो एक तरफ सोने की अंगूठी निकली, एक पीछे की तरफ एक दो फोन और निकले, कोई हार निकला, एक चार्जर निकला और किसी का वॉलेट था, वो सब निकाल लिया और देख खींच खींच के चार पांच चांटे मारे और उसको पुलिस में पकड़वा दिया, उसको कैद करवा दिया। सेम यही चीज दुष्ट आत्माओं के साथ होती है, लेकिन अधिकार समझ में आना चाहिए, समझना। पुलिस वाले जो हैं वो स्वर्गदूत हैं, वो किसकी मानेंगे? अर्पित की मानेंगे। पुलिस वाले की जगह अगर हम देखें परमेश्वर के स्वर्गदूतों को लाएंगे, जो अर्पित है वो आप और मैं परमेश्वर के सेवक लोग हैं। उदाहरण के तौर पर हम सेवकों ने अगर किसी दुष्टात्मा को देख लिया, उस दुष्टात्मा ने किसी का कुछ चुराया है, तो उस दुष्टात्मा को पकड़कर बांधने का हमें अधिकार है, उस दुष्टात्मा से छीनने का अधिकार है।
जो उसने किसी और का भी छीना था वो भी हम छीन लेंगे, क्योंकि वचन हमें बता रहा है, लिखा है पर जब उससे बढ़कर कोई और बलवंत चढ़ाई करके उसे जीत लेता है, उस पर अधिकार कर लेता है, तो उसके वे हथियार जिन पर उसका भरोसा था छीन लेता है और उसकी संपत्ति लूट कर बांट देता है। हालेलुया। अगर अर्पित बहुत पावरफुल है तो उस चोर से, उस, उस चोर से बस वो फोन ही नहीं छीनेगा जो उसने लड़की का चुराया था, उस चोर ने उस फोन ही नहीं छीनेगा, वरन उस चोर ने किसी और का जो कुछ भी चुराया था वो सब छीन लेगा अर्पित उससे, और जिस किसी से जो कुछ भी छीना था अर्पित उसको वापस लौटा देगा। यही एक बलवंत व्यक्ति का काम। समझ रहे हैं आप लोग? क्योंकि लिखा है ना, जब चोर पकड़ा जाएगा तो उसको सात गुना भर देना पड़ेगा। हालेलुया। छीन लेता है और उसकी संपत्ति लूट कर बांट देता है। जो मेरे साथ नहीं वह मेरे विरोध में है, और जो मेरे साथ नहीं बटोरता वह मेरे वे वे बिखेरता है। अगर हम चौबीस आयत पढ़े तो लिखा है, जब अशुद्ध आत्मा मनुष्य में से निकल जाती है तो सूखी जगहों में विश्राम ढूंढती है। अगर किसी दुष्ट आत्मा को मान लो अपराजिता बहन ने, आप भाई बहनों ने निकाल दिया, कोई दुष्ट आत्मा किसी लड़के के अंदर थी, बीमार करती थी, उसको खाट पर डाल दिया करती थी, रोग की थी या गलत दर्शन स्वप्नों की थी, डराने धमकाने वाली थी, सपने दर्शन में दिखने वाली थी या आमने सामने दिखने वाली थी, वो दुष्ट आत्मा को आप लोगों ने क्या करा, यीशु मसीह के नाम से गुड़का और डांटा, उस दुष्ट आत्मा को बांधकर दूर कर दिया। हुआ क्या, वो दुष्ट आत्मा निकल गई, वो चली गई। अब वो भाई आपकी प्रार्थना के द्वारा जिसमें आपने यीशु का नाम लिया था, वो भाई चंगा हो गया। अब अगर वो भाई उस पवित्रता को मेंटेन ना करके रखे, पवित्रता में ना रहे, अगर वो फिर से झूठ, चुगली, निंदा, फूट, विधर्म, गलत और गंदी चीजें देखना, सुनना, सुनाना लगा रहेगा, तो वो दुष्ट आत्मा फिर दोबारा मुलाकात करने के लिए आएगी, मिलने, हालचाल पूछने के लिए आएगी उससे। अब वो हालचाल जब पूछने के लिए आएगी तो वो अकेली नहीं आएगी, वो सोचेगी चलो चार पांच जनों को मैं और ले चलती हूँ, थोड़ा अच्छे से बातचीत करके आएंगे हम उस बंदे से, क्योंकि यही लिखा है यहाँ पर, जब अशुद्ध आत्मा मनुष्य में से निकल जाती है तो सूखी जगह में विश्राम ढूंढती है। सूखी जगह में विश्राम ढूंढ, विश्राम, सूखापन, जहां पर पवित्रता का सूखापन है, जहां पर पवित्रता खत्म होने लगती है। जैसे ही वो लड़के ने पवित्रता को मेंटेन करके नहीं रखा, पवित्रता में बना नहीं रहा, तो वो हरियाली उसकी जिंदगी में से, वो पाप की पवित्रता, वो खून का जो छिड़काव था, वो वहां से हटने लगता है, सूखने लगता है, क्षमा हटने लगती है। देखती है वो दुष्ट आत्मा, अरे हाँ ये सही जगह है। समझ रहे हो? जैसे वो दुष्ट आत्माएं यीशु मसीह के सामने थी, उन दुष्ट आत्माओं ने बोला था मुझे उन सूअरों के झुंड में भेज दे, क्योंकि दुष्ट आत्माओं को पता था कि सुअर चराना इज़राइल में पाप है, यहूदियों में।
और दुष्ट आत्मा ने देख लिया। दुष्ट आत्मा ने क्या देखा कि हम यीशु में एंटर तो नहीं कर सकते, वो तो पवित्रता का लिबास पहने हुए है। अरे हाँ रुको, वहां से कुछ आवाज आ रही है आ वो करते हुए, वो सुअर चराने जो, समझ रहे हो? तो दुष्ट आत्मा ने बोल दिया वहां भेज दे, वहां सूखापन दिखाई दे रहा है, वहां पवित्रता की निशानी नहीं है, आज्ञा उल्लंघन किया जा रहा है। तो यीशु अपने वचन से बना हुआ था, जा निकल जा, लेकिन इसमें वापस मत आना। और जब उस अड़तीस वर्ष के रोगी को यीशु यीशु प्रभु ने चंगा किया तो क्या बोला? देख तू चंगा हो गया है, फिर पाप मत करना। मतलब पाप जड़ थी उसकी, अड़तीस वर्ष के रोग की पाप जड़ थी उसकी। अड़तीस वर्ष तक वो खाट पर पड़ा रहा। क्या कारण था? पाप था। समझ रहे हो? पाप था। ऐसा कौन सा पाप था जिसकी वजह से वो अड़तीस वर्ष तक रोगी रहा? क्यों? क्योंकि यीशु ने उसको चिताया था कि तू दोबारा पाप मत करना, कहीं तेरे साथ इससे बुरा ना हो। क्योंकि यीशु को पता था वो दुष्ट आत्मा थरथराती हुई, मतलब भनभनाती हुई झूंझ रही है, झूम रही थी मक्खियों के समान कि कहीं मीठा दिखाई दे वहीं बैठ जाए, कहाँ उनको खाना दिखाई दे। दुष्ट आत्मा शैतान का खाना क्या है? जो आज्ञा नहीं मानता वहीं शैतान काम करता है। जो बाड़ा तोड़ता है सर्प उसको डसता है और सर्प मिट्टी चाटता है। क्योंकि प्रभु ने साफ बोल दिया था कि देख तू मिट्टी से बना है और तू मिट्टी में मिल जाएगा। और शैतान इस सर्प से बोला था, ऐ सर्प शैतान मैं तुझे श्राप देता। शैतान को, सर्प को यीशु ने श्राप दिया था, प्रभु ने श्राप दिया था, कहा कि तू मिट्टी चाटेगा और मनुष्य मिट्टी है और मिट्टी को तब चाटता है शैतान जब मनुष्य आज्ञा पालन नहीं करता, तोड़ देता है। जब शैतान उसकी जिंदगी में एंटर करता है तब उस मिट्टी को चाटता है, जहां पर फल फ्रूट लगे हैं, जहां पर अच्छी बारियां हैं, उनको सुकेड़ देता है, उनको निचोड़ देता है, उनको बर्बाद कर देता है। इसलिए प्रभु का वचन कहता है कि देखो अपनी बारियों की देखभाल करो जहां पर फूल और फल लगे हैं। हालेलुया। लोमड़ियों से बचा के रखो, सांपों से बचा के रखो, खमीरों से बचा के रखो। हालेलुया। बहुत सावधानी बरतने वाली मोमेंट है ये। अब यीशु के अंदर वो दुष्ट आत्मा नहीं एंटर कर सकती थी। यीशु को और दुष्ट आत्मा को पता चला कि देखो वहां आज्ञा उल्लंघन हो रखा है, है ना। अब सुअरों में दुष्ट आत्मा होती है क्योंकि सुअर वो पशु था जिसमें परमेश्वर ने पुराने नियम में मना कर दिया था ऐसे पशुओं के साथ कोई व्यवहार नहीं करना है। समझ रहे हैं आप लोग? कुछ पशु ऐसे थे जिनको छूना भी नहीं था, समझ लो। शायद हो सकता पता नहीं छूना नहीं था, हो सकता है मैं गलत भी हो सकता था इसमें, मुझे मेरे को वो वचन मिले तो मैं आपको क्लियर करके बता सकूं। कुछ पशु ऐसे थे जिनको खाना नहीं है, कुछ पशु ऐसे थे आ, आ, जिनकी लोथ को नहीं छूना है, मतलब बहुत सी चीजें थी, है ना। समझ रहे हो आप लोग? शिमशोन को बोला था तो किसी की लोथ को मत छूना, शिमशोन ने शेर की लोथ को छू लिया था, शिमशोन ने गधे की लोथ को छू लिया था, गधे की जबड़े की हड्डी पकड़ी थी उसने अपने हाथ।
समझ रहे हो? अब, अब आज्ञा उल्लंघन उससे वहां पर हुआ था, तो फिर अब पता है आपको आज्ञा उल्लंघन हुआ, अब उसका क्या हाल हुआ था, समझ रहे हो आप लोग? बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे हैं, अगर उनमें पढ़ा जाए तो आप लोगों को क्लियर करके बताया जा सकता है कि कौन से जीव जंतु ऐसे हैं जिनको खाना मना है। खाना मना है तो काटना भी, अब एक बात बताओ, काटेंगे तो उसका खून नहीं लगेगा, वो चीजें अशुद्ध हैं, है ना, वो चीज खाने के लिए नहीं है, तो सावधानी बरतना जरूरी है। अब जो लोग सुअर चरा रहे थे उन्होंने कौन सा खाया था, समझ रहे ना आप लोग? तो ऐसा हो सकता है कि कुछ अशुद्ध वस्तुएं, कुछ अशुद्ध चीजें ऐसी हो सकती हैं जिनको छूना भी मना है, है ना। अब अगर हम पुराने नियम में पढ़ते हैं, किसी स्त्री को अगर लहू बहने की तकलीफ थी तो उसको वो स्त्री परमेश्वर के मंदिर में एंटर नहीं कर सकती थी। लेकिन आज पर्दा फट चुका है, आज यीशु का मंदिर हम बन चुके हैं। लेकिन जैसे हम पश्चाताप करते हैं, मन फिराते हैं, पापों से तौबा करते हैं, तो हम शुद्ध हैं। समझ रहे हो? अब यहाँ पर परमेश्वर आपको मुझे एक चीज बताना चाहता है, वो जो दुष्ट आत्मा है वो अशुद्धता को ढूंढती है, अशुद्धता को ढूंढती है। अगर हमने यीशु पर विश्वास किया है, चाहे अगर कोई स्त्री है, चाहे कोई पुरुष है, अगर स्त्री है, अगर उसको कोई लहू बहने की बीमारी थी, कोई प्रॉब्लम था या लहू बहता था या मासिक धर्म था, तो उस कंडीशन में भी वो अशुद्ध नहीं है। क्यों? क्योंकि वो यीशु पर विश्वास करती है और पश्चातापी है और प्रभु में बनी हुई है, वो अशुद्ध नहीं है। ठीक है, क्योंकि हम परमेश्वर का मंदिर बन चुके हैं, हम परमेश्वर की वेदी बन चुके हैं। हालेलुया। लिखा है, मैं अपने उसी घर में जहां से निकली थी लौट कर जाऊंगी। लिखा है, और जब नहीं पाती तो मैं अपने उसी घर में जहां से निकली थी लौट कर जाऊंगी। सोचो, दुष्ट आत्मा कितनी विश्वास योग्यता दिखाती है। हमें देखो, थोड़ी सी ब्लेसिंग ना मिले तो हम बोलते हैं मैं चर्च नहीं जा रहा, आराधना नहीं कर रहा, प्रार्थना नहीं कर रहा। लेकिन दुष्ट आत्मा को देखो, उनको धक्के मार के निकाल दिया गया, जला दिया गया, भून दिया गया, तब भी वो कह रही नहीं मैं तो वहीं जाऊंगी। समझ रहे हो कितनी अच्छी यारी है, यारा तेरी यारी को, है ना। सोच कर देखो, दुष्ट आत्मा अपना हंड्रेड परसेंट देती है भाई, और हम विश्वासियों को देखो, हल्की सी आराधना करी, चार उपासियां, थोड़ा सा वचन पढ़ने बैठे, आंखें बंद, और फिर तो कराटे निकलते, लोग सोचते अगला अरे वचन, अरे कैसे वचन पढ़ रहा है भाई, अरे तो कराटे की आवाज आ रही है, है ना। वचन सुनते सुनते धीरे धीरे करके यूं करके गर्दन नीचे, कुर्सी पे बैठे हैं या फिर चर्च में कहीं बैठे वचन चल रहा है, जैसे ही झट से ताली बजी फिर मुंडी लाते हैं, हाँ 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 सही है, आमीन आमीन आमीन। हमें किस बात पे आमीन बोल रहे हैं, मैंने सुन लो, समझ लो, सच बता रहा हूँ। मैं अपने उसी घर में जहां से निकली थी लौट जाऊंगी और आकर उसे झाड़ा बुहारा <laughs> और सजा सजाया पाती है। मतलब दुष्ट आत्माएं बहुत हैप्पी होती हैं, अरे क्या बढ़िया मिट्टी तैयार हो रही है मेरे लिए, वाह। समझ रहे हो? चाटने के लिए वो शैतान, वो सर्प मिट्टी चाटता है, वो देखता है वाह कितना अच्छा विश्वासी है, लेकिन आज्ञा पालन उतना ही बुरा करता है। अब इसके इसके जीवन में आग लगाने में और मजा आएगा। चलो साथियों, इनकी यूनिटी भी इतनी अच्छी है, यूनिटी भी इतनी अच्छी। उस दुष्ट आत्मा ने बस एक बार बोला चलना है मेरे साथ, बेचारी चल पड़ी, सात और इकट्ठी हो गई। सात का मतलब पूरा करना, चलो इसके काम को पूरा करेंगे हम। समझ रहे हो आप? लिखा है मैं अपने उसी घर में जहां से निकली थी लौट जाऊंगी और आकर उसे झाड़ा झाड़ा बुहारा और सजा सजाया पाती है। तब वह जाकर अपने बुरी सात और अपने से और बुरी सात आत्माओं को अपने साथ ले आती है। खाने पर बुला रही जैसे आज खाना तैयार है। समझ रहे हो आप लोग? अपने साथ और बुरी दुष्ट आत्माएं, मतलब कितनी खतरनाक बात है, ये अधूरा सुधार है। अगर एक विश्वासी पवित्रता में मेंटेन ना रखे अपने आप को, आज्ञा पालन में, बीज बोने में, संगति में, समय देने में, चर्च जाने में, प्रभु के साथ बैठने में, वचन पढ़ने में। अगर अभी मैं एक छोटा सा क्वेश्चन पूछूं कि आज बाइबल किसने पढ़ी? कईयों ने तो खोली भी नहीं होगी। चलो जिसने पढ़ी है वो एक बार हाथ वाले बटन पे क्लिक करो, है ना। कुछ लोग नहीं पढ़ पाए होंगे, कुछ लोगों का टाइम रूटीन हो सकता है, है ना। हम्म, हाँ, कुछ लोगों का टाइम रूटीन हो सकता है, कुछ लोग दोपहर में पढ़ते हैं, कुछ शाम को पढ़ते हैं, कुछ रात को पढ़ते हैं, कुछ सोने से पहले पढ़ते हैं, है ना। अब ये बताओ कि ऐसे कौन से लोग हैं जिसने एक हफ्ते तक बाइबल नहीं उठाई है? हाथ वाले बटन पे क्लिक करो, देखो हमें पता चल जाएगा। अब इससे पता चलेगा कि कौन बलवान है। अब शैतान घर में नहीं घुसेगा तो कौन घुसेगा? हैं? खुदा के स्वर्गदूत तो एंटर करने से रहे। अरे खुदा के दूतों को तो बुलाना पड़ता है, सोच कर देखो, खुदा को और खुदा के दूतों को बुलाना पड़ता है। शैतान और शैतान के दूतों को इन्विटेशन नहीं दिया जाता। शैतान को अगर तुम कार्ड नहीं दोगे ना तो वो बुरा नहीं मानेगा, वो तो वो तो कहेगा अरे हम तो आपके बाराती हैं बिन बुलाए, आप एक बार बोल दो झूठ, आप एक बार झपकी मार लो, समझ रहे हो। लेकिन अब्राहम सो गया था, अब्राहम सो गया। देखो कितना खतरनाक कर्ज आया था अब्राहम की जिंदगी के अंदर। बहुत सावधानी बरतने वाली चीजें हैं। इस समय पता चल रहा है, हम बोलते हैं छुटकारे की डिमांड करते हैं, मांग करते हैं, और, और हम बोलते हैं छुटकारा क्यों नहीं मिला। पास भी करिए, प्रार्थना, आराधना, संगति, चर्च आना जाना, सो मेनी थिंग्स प्रभु मैं सब कुछ कर रहा हूँ। लेकिन अब हमें ये वाली बातें पता चलती है कि हम परमेश्वर के साथ कितना वफादार है किन चीजों में। अब शैतान नहीं काम करेगा तो खुदा कहाँ से काम करेगा?
कौन काम करेगा फिर? तब वह जाकर अपने से बुरी सात आत्माओं को अपने साथ ले आती है। सॉरी, ऐसे लेकर आ रही है जैसे आ, कभी हमने सोचा है कि चार पांच बंदे इकट्ठे हो गए, चलो आराधना करने चलते, प्रार्थना करने चलते, चलो उपवास के साथ संगति करेंगे, चलो खुदा के दास दासी के साथ बैठते हैं, चलो चर्च में दस लोग इकट्ठे होते हैं आराधना करने के लिए, प्रार्थना करने के लिए, शैतान के कामों को नाश करने के लिए कर इकट्ठे होते हैं ना। हम चर्च में क्या करने के लिए इकट्ठे होते हैं? ठट्टाबाजी करने के लिए, बुराइयां करने के लिए, व्यर्थ की और निकम्मी बातें करने के लिए, नुक्ताचीनी करने के लिए, जज करने के लिए, कमियां निकालने के लिए इकट्ठे होते थे हम लोग सेवकाइयों में। शैतान देखो कि किस लिए इकट्ठा होता है, वो बर्बाद करने के लिए इकट्ठा होता है और बर्बाद करे बगैर नहीं जाता था वो। या तो वो खुद खुद बर्बाद होगा या तो वो बर्बाद करके जाएगा। हम देखो हम कितना इकट्ठा हो रहे हैं, हम किस चीज के लिए इकट्ठे हो रहे हैं। ये दुष्ट आत्माएं सात आठ थी, सात का मतलब पूरा हुआ, आठ का मतलब एक नई शुरुआत, मतलब उसको नई तरीके से बर्बाद करने की चाल थी उसकी, दुष्ट आत्माओं की। ठीक है, और वे उसमें बैठ कर वास करती हैं और उस मनुष्य की पिछली दशा पहले से भी बुरी हो जाती है, पहले से भी बुरी हो जाती है। सोच कर देखो, हम ये ना बोले कि परमेश्वर मैं तो चर्च में आने के बाद, विश्वास में आने के बाद तो और समस्या ये हो गई और परेशानी हो गई, तकलीफ हो गई। देखो कई लोगों की परीक्षा हम समझ सकते हैं, लेकिन कई बार हम अपने इस जगह काम नहीं करते तो हमें ये करिश, ये परिस्थितियां हमें साफ बताती है, वचन हमें बताता है कि कहीं ना कहीं हमारी गलती के कारण, हमारे खमीर के कारण, हमारी जिंदगी की बुराइयों के कारण है ना, खुदा काम नहीं कर पा रहा था। दुष्ट आत्मा को इन्विटेशन दे रखा था, स्वर्गदूत बाहर खड़े थे, खुदा दरवाजे पे खटखटा रहा था। ठीक है, तो इस एरिया में हमें करेक्शन की जरूरत है। वचन छोटा है लेकिन अंदर तक जाता है। परमेश्वर हमारे हृदय को अंदर तक छेदता है, करेक्ट करता है कि हमें पता है कि हम अंदर से कितने साफ है, कितने अच्छे हैं और किस एरिया में छुटकारा नहीं हो पा रहा। अब ये भी खुदा हमें साफ बतला रहा है क्यों नहीं छुटकारा हो पा रहा, हमने अपने हिस्से का काम क्या किया है, हमने कितनी गंभीरता दिखाई है, विश्वास योग्यता दिखाई है, कब हम बैठे हैं खुदा के साथ वचन पढ़ने के लिए, कब हम बैठे हैं, कितने हम रेगुलर कितने हैं। एक आज पढ़ लिया होगा, कल पढ़ ली था, परसों पढ़ लिया था, एक महीने से कंटिन्यू किसकी बाइबल चल रही है। क्वेश्चन है बहुत बड़ा। और हम अपने आप को योद्धा कहते हैं, अभिषिक्त कहते हैं, परमेश्वर का बलवंत जन कहते हैं, सामर्थ्य आत्मिक योद्धा कहते हैं। ये बात मेरे लिए भी, हम सबके लिए। खुदावंद आज हमारे द्वार पर खटखटा रहा है, हेलो कहाँ गए मेरे आत्मिक जन, बुलाया था मैंने तो तुम्हें, तुम तो दम भरते थे, कैसे छुड़ाओगे तुम लोगों को, कैसे छुड़ाओगे तुम दूसरों को? खुद निकलना जरूरी है। चार मीटिंग करने से या चार तालियां बजाने से ना लोग डिलीवरेंस नहीं पा लेते इतनी जल्दी। निकलना पड़ता है, मरना पड़ता है अपने लिए। कौन तैयार है अपने कामों को परमेश्वर के हाथों में सौंप कर और परमेश्वर के लिए जीने के लिए?
फिर से उठने के लिए तैयार है, फिर से बढ़ने के लिए तैयार है। थोड़ा थोड़ा समय बचा कर भी, कहते हैं ना कि एक दिन में एक वचन आपने पढ़ लिया, रट लिया, याद कर लिया, दिमाग में छाप लिया, हृदय रूपी पटिया पर लिख लिया। हफ्ते में सात, महीने में तीस, साल में तीन सौ पैंसठ। और शैतान के गढ़ को उजाड़ने के लिए, शैतान के गढ़ को उजाड़ने के लिए ना सात या दो एक वचन भी काफी है। अगर आप तरीके से अगर उसको आप मेंटेन करके रखो, कहने का मतलब जो आप बाइबल पढ़ रहे हो उसमें मेंटेन करके रखो, रेगुलर बेस पर बाइबल पढ़नी है, दोपहर में नहीं पढ़ पाए शाम को पढ़नी है, बिना पढ़े सोना ही नहीं है, बिना आराधना करे नहीं सोना है, फोन नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं है, हम बहाना नहीं लगा सकते। जुबान दिए, हाथ दिए बजाने के लिए, मुंह दिया गाने के लिए। पुराने टाइम पे कैसे आराधना करते थे, फोन झुंझुने नहीं बजते थे, ताली हाथों से, ढोलक से आराधना प्रार्थना करते थे हम। ठीक है, चलो हम प्रार्थना करते हैं, पश्चाताप करके फिर से एक नई शुरुआत करेंगे खुदावंद के साथ। और हम बोलते हैं कि ना परमेश्वर हमें छुटकारा दे, तो अपने हिस्से का काम यह है कि हम आज से शुरू करें कि बाइबल पढ़ना। जितना ज्यादा बाइबल पढ़ोगे उतना ज्यादा आपको छुटकारा मिलेगा। जितना ज्यादा बाइबल पढ़ोगे खुदा का रूह आपसे बात करेगा तो आपको पता चलेगा कि हाँ प्रभु ऐसे तो तूने उस दास से बात करी थी, ये वचन में लिखा है। वचन आपको याद दिलाएगा खुदा। आपने वचन ही नहीं पढ़ा है तो खुदा की आवाज को आप कैसे परख सकोगे, कैसे समझ सकोगे, कैसे जान सकोगे कि किस समस्या से आपको कैसे बाहर निकलना है, क्या आपको करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, कहाँ जाना चाहिए, कहाँ नहीं जाना चाहिए। वचनों से भरोगे तो पहचान पाओगे खुदा की आवाज को। वरना शैतान तो गाने गुनगुना रहा था, जाने दुश्मन का गाना सुना है, आजा आजा सुना है <laughs> वो तो खुद बुला रहा था, वो तो आजा, है ना। चलो हमें प्रभु के पास जाना है, हमें प्रभु से बोलना है, प्रभु आता हूं तेरे पास, मुझको है तुझसे आस। हालेलुया। हमें खुदा के पास जाना है। चलो हालेलुया। बहुत से तभी बांधे लोगों, मेरे पास आओ, मेरी उपस्थिति में चल, मेरे साथ बैठ, दरबार को बंद कर। वकील सिस्टर के घर के पीछे मैं वो देख रहा हूँ, अभी मेरे को फोटो में दिखाई दे रहा है, एक दी, दो दिए दिखाई दे रहे हैं, उसमें लौ जली हुई दिखाई दे रही है। हाँ बस बस बहुत है, हाँ बस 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 बहन दिख गया, बस चिंता मत करो, बहुत। हाँ अब हाँ ध्यान से सुनना, हाँ वो डिजाइन था।
डिजाइन
अब इस चीज को समझो, अगर हम चाहते हैं रोशनी बनना, डिलीवरेंस का कारण बनना, छुटकारे का कारण बनना, बरकतों का, आशीष का, उद्धार का कारण बनना, तो जलना पड़ता है। अब जलने के लिए तेल चाहिए, अब तेल ऐसे ही नहीं मिलेगा जब तक बादाम को पीसे नहीं, जब तक जब तक जैतून, क्या कौन कौन सा तेल होता है, जैतून का तेल होता है कौन सा, ऑलिव ऑयल, हाँ, जब तक उन चीजों को पीसे नहीं, जब तक उन चीजों को दबाया नहीं जाए, क्रश नहीं किया जाए, तब तक वो तेल नहीं निकल जाए। इसीलिए हमारे जीवनों में कई बार वो परीक्षा, वो परिस्थितियां होती हैं जो हमें अंदर से तोड़ती हैं, लेकिन आत्मा में मजबूत करती हैं। समझ रहे हो? हमें अंदर से तोड़ती हैं लेकिन आत्मा में मजबूत करती हैं। हमें नहीं पता है, जैसे हमने वो सुना ना, एक मूवी देखी, आज पट्टे चक लैंड दे, वो क्या नाम है, आपने सुना, वो समझ, सच्ची बता रहा हूं मैं आपको, थोड़ा आस, आ, आसान शब्दों में आज हम इस बात को सीख रहे हैं।
उसके अंदर वो सिद्धू जो होता है, वो अक्षय कुमार जो होता है, वो लकड़ी से अपने हाथों को मजबूत करता है, क्योंकि उसको सिखाने वाला जो उसका मालिक होता है वो उसको कुंफू सिखाता है, कुंफू सिखाता है। अब वो मालिक सिखाए जा रहा है उसको, लेकिन अक्षय कुमार नहीं समझ पा रहा है। वो बोलता है मैं रोटी बेल बेल कर थक गया, मेरे से नहीं हो रहा है ये लकड़ी वाला काम, ये रोटी बेल बेलने का, मुझे कुंफू सीखना है, कुंफू। तो वो गुस्से में लकड़ी पकड़ी सब फेंक देता है। तो उसका मालिक झट से उठाकर लकड़ी की मेज उठाकर उसके मारता है। तो इतने में अक्षय कुमार यूं करके रोकता है, अपने हाथ से रोकता है। तो वो देखता है अरे मेरे हाथों से मेज टूट गई, समझ रहे हो, वो हैरान हो जाता है, मुझे कुंफू आ गया, अरे मुझे कुंफू आ गया। उसको पता ही नहीं चला कि वो अंदर ही अंदर तैयार हो रहा था, उसके हाथ मजबूत हो गए। वो सोच रहा था कि मैं तो रोटी बेल रहा हूं, नहीं, लेकिन उसके हाथों को मजबूत कर दिया अंदर ही अंदर से। थोड़ा झुंझला भी रहा था, थोड़ा कुड़कुड़ा भी रहा था, थोड़ा बड़बड़ा भी रहा था, क्वेश्चन उठ रहे थे, छोड़कर चला जाऊं प्रभु, मेरे से नहीं सहा जा रहा ये, समझ रहे हो। बहुत सी परिस्थितियां ऐसी थी, घटियां थी, सिचुएशंस थी, विरोध में थी और गड़बड़ा रही थी, आउट ऑफ कंट्रोल थी। सब कुछ आने के बाद वचन पता है, अधिकार पता है, नॉलेज है, प्रार्थना करता हूं, फायर प्रेयर करते हैं, डिलीवरेंस करते हैं, दूसरे लोग छुटकारे पा रहे हैं, लेकिन हमारी टूटी कुछ सूखी है। प्रभु हमारे द्वारा दूसरों की जिंदगी में जल बह रहा है, दूसरे की जिंदगियां गीली हो रही है, ब्लेस हो रही है, आशीष डिलीवर हो रहे हैं, है ना। एक टाइम रखा है ओवरफ्लो होने का, एक टाइम रखा है। कई बार मेन लाइन में पानी नहीं आता है, प्रभु को सिखाता है, समझ रहे हो। परमेश्वर ने इसलिए सिखाया एलिया को, नाले का पानी ही सुखा दिया। मेन लाइन भी सुखा रखे खुदा ने, मेन टूटी बंद कर रखी थी एलिया के लिए, समझ रहे हो आप लोग। क्यों? क्योंकि खुदा चाहता था इस परिस्थितियों के दौरान मैं तुझे तैयार करूं और तू मेरी उपस्थिति में बैठे। जैसे पतरस को जब भूख लगी, वो उन बहनों से बोल रहे तुमने खाना नहीं पकाया, मेरे को भूख लग रही। तुरंत पतरस से आत्मा ने बात करी, भूख लग रही, छत पे जा। इस भूख और प्यास को खुदावंद के साथ प्रार्थना करने में लगा। जब वो प्रार्थना करने में लगाया, वो आत्मा में चला गया, उसने पाक खुदा से बात करी। अगर उसको इंग्लिश में पढ़ते जैसे बताया था आपको, ट्रांस में चला गया था वो, बेसुध हो गया था वो। वो भूख और प्यास उसने उसमें लगाई थी, उसको लग, वो तो शारीरिक रोटी के चक्कर में सोच, लेकिन खुदा चाह रहा था मैं तुझे आत्मिक तृप्ति दूंगा। तुरंत एक कॉल आती है उसके पास, कोई है उसको बुला रहा है, एक बुलावा आ गया, अरे भूखा तो परमेश्वर मैं वहां तारे, तुझे खाना भी मिलेगा, तू रुक मेरी उपस्थिति में बैठ, अब तेरे द्वारा वहां पर देख खुदा का रूह उतारने वाला हूं, पवित्र आत्मा उतारने वाला हूं, अन्य जाति अब अन्य भाषा पाएंगे। समझ रहे हो, उसकी भूख और प्यास, शारीरिक भूख और प्यास उसने आत्मा में लगा दी, खुदा के साथ बैठने में लगा दी। अब खुदा ने उसको ऐसे बिठाया कि इतने सामर्थ्य रूप से उसको इस्तेमाल किया, लोग आए बुलाने के लिए कि वो तुझे बुलाता है, सूबेदार वो तुझे बुलाता है, वहां पर चल, ये चल। उसको स्वर्गदूत ने दिखाया है। हमारे बारे में लोगों से बात हो रही है, क्यों? क्योंकि हम खुदा से बात करने बैठे हैं, इसलिए खुदा हमारे बारे में लोगों से बात कर रहा है कि मेरे बेटे के साथ ऐसा काम कर भाई, समझ रहे हो।
अगर हम चाहते हैं हमारे हमारे अगर हम चाहते हैं हमारे द्वारा दूसरों की जिंदगी में काम हो, तो उस तेल को निकलने दें, हमारी जिंदगी में आने दें। वो तेल पिसने के द्वारा, सहने के द्वारा आता है। लेकिन प्रार्थना आराधना वचन, प्रार्थना आराधना वचन कम ना हो, बढ़ते जाए। अगर हमारा पिछला साल पचास परसेंट था तो आने वाला साल चाहे भले ही इक्यावन हो, उदाहरण बता रहा हूं, चाहे भले इक्यावन हो लेकिन कम ना हो। कहने को तो मैं ये भी कह सकता था सौ हो, बोलना आसान है, लेकिन मैं कह रहा हूं थोड़ा ही ज्यादा हो चाहे, लेकिन कम ना होने पाए। इस बात को ध्यान रखना आपको और मुझे। थोड़े से ही शुरुआत इक्यावन कर दिया, मैं कह रहा हूं इकसठ, इकहत्तर, इक्यासी, इक्यानवे होने में ना, एक सौ एक होने में टाइम नहीं लगेगा। मैं ये नहीं कह रहा कि उचक कर तुम चांद को छू लो, लेकिन बुर्ज खलीफा तो बनाओ। समझ रहे हो आप लोग? शुरुआत तो करो, पहला फ्लोर बनाओ। अस्सी नंबर की, अस्सी माले की बिल्डिंग अपने आप बना देगा खुदा, बुद्धि देगा, शुरुआत तो करो। अब अब ध्यान रखना इन बातों को। हम चाहते हैं कि दूसरों के लिए इस्तेमाल हो। प्रार्थना, आराधना, वचन कमजोर ना पड़े इन चीजों में। जितना हो सके उतना समय निकालें, फालतू में समय वेस्ट होने से बचे और बचाएं, ठीक है। और तैयार रहना है हमें खुदा के काम के लिए, तब हम दूसरों को छुड़ा सकेंगे और अच्छे तरीके से। हालेलुया। क्योंकि एक अंधा दूसरे अंधे को मार्ग नहीं दिखा सकता। मैं चाहता हूं आप लोगों की बड़ी बड़ी मीटिंग्स हो, आप लोग गूगल मीट लो, आप लोग दूसरों को सुनाओ, आप लोग अपनी अपनी गूगल मीट्स के अंदर हेड बन के खड़े हो। मैं खुदा का दास होने के नाते इस बात की भविष्यवाणी करता हूं कि आने वाले समय में इसी साल के अंदर ऐसी गुड न्यूज़ को हम पाएंगे आप लोगों के द्वारा। आप लोगों के द्वारा खुदावंद मीटिंग्स लेगा, ऑनलाइन मीटिंग्स लेगा, गूगल मीट या जूम होगी या गूगल मीट होगी, वो आपकी खुद की पर्सनल होगी जो खुदा बाप आपको देगा। और वो सेवा का एक नई तरी, नया तरीका होगा कि आप लोग ऑनलाइन भी यूज किए जाओगे खुदा बाप की रूह के द्वारा, और आप तैयार करोगे लोगों को। मैं घोषणा करता हूँ खुदा का दास होने के नाते, भविष्यवाणी करता हूँ यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम से हम ऐसी गुड न्यूज़ सुनने जा रहे हैं। Thank you Jesus. चलो प्रार्थना में चलते हैं। खुदावंद हम सभी को, अपने आप को, मेरी पत्नी, मेरे बच्चे को, तेरे बेटा और बेटी को, तेरे सभी लोगों को तेरे लहू में डालता। प्रभु इन इन गलतियों को हम करेक्शंस में लेकर आते हैं। हम बदलना चाहते हैं, हम पश्चाताप करते हैं परमेश्वर, हम बोलते ही नहीं वरन अपने आप को तेरी चाक पर रखते हैं खुदा, जैसे तू चाहता है मैं बना। परमेश्वर पिता, परमेश्वर तू दया कर हम पर। प्रभु हमारा उत्तम और अच्छा बड़ा प्रतिफल तू है और सदा तू ही रहे। दया कर हम पर, जहाँ हम गिरे थे, जहाँ हम गलत थे, जहाँ जहाँ हमने वो किया जो तेरी दृष्टि में हो रहा था, हम पश्चाताप करके तेरे पास आते हैं। हाँ प्रभु, हमने तुझ पर, शैतान पर, मनुष्य पर उंगलियां उठाई, हमने अपनी गलतियां नहीं देखी, हमें क्षमा कर दे। हम बदलना चाहते हैं, हम पश्चाताप करते हैं, फिर से एक नई शुरुआत करते हैं। हम पर अनुग्रह कर प्रभु, हम जाएंगे बचाने के लिए। परमेश्वर हम पर अनुग्रह कर, हम जाना चाहते हैं बचाने के लिए, हम जाना चाहते हैं छुड़ाने के लिए। हमें इस्तेमाल कर, रास्तों को खोल प्रभु, दया कर, कृपा कर, तेरे हाथों में सौंपते खुदावंद यीशु।
खुदा चाहता है आज आपसे और मुझसे ज्यादा लंबी प्रार्थना नहीं, खुदा चाहता है बस अभी से एक नई शुरुआत करो, प्रार्थना, आराधना और वचन, और पवित्रता में मेंटेन रखो। बस इतना कहूंगा, प्रभु यीशु के नाम में मांगते हैं, आमीन। इतना करो, हालेलुया। बस इतना करो, काफी है, इतना ज्यादा कुछ बड़ा नहीं, सिंपल छोटा सा ही प्रार्थना, आराधना, वचन, रेगुलर रखो उसको, रेगुलर रखो। आप देख रहे हो ना जिन बातों के लिए आप गुप्त में आंसू बहा रहे हो, अकेले में, चौड़े में, उघाड़े में, गुप्त में, आमने सामने, टूटे हुए हो, पिसे हुए हो, दुख में हो, रास्ते नहीं खुल रहे, डिलीवरेंस नहीं हो रहे, छुटकारे नहीं हो रहे, कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा, कोई उम्मीद नहीं दिखाई दे रही, कोई आशा शिथिल पड़ रही थी, आशा कमजोर पड़ रही थी। इतना करो आप, मैं कह रहा हूं आप गवाही के साथ आओगे। खुदावंद का दास होने के नाते मैं भविष्यवाणी करता हूं, आप गवाहियों के साथ आओगे, ऐसी गवाहियां जिसमें आपको खुदा का आत्मा ये बतलाएगा कि आपने इन तीन चार कामों को करने के द्वारा वो गवाहियां आपने पाई हैं। देखो आपको खुदा का रूह खुद क्लियर करेगा। प्रार्थना, आराधना, वचन और पवित्रता, इन चारों में अपने आप को मेंटेन रखो रेगुलर, रोजाना रोजाना, चाहे उपवास में आना पड़े, चाहे कुछ त्यागना पड़े, करो। खुदा के लिए त्यागोगे ना तो आपको पृथ्वी पर सौ गुना देगा। जो विरोधी थे उनके भी घुटने टिका देगा और जो चीज की आपने सोचा भी नहीं उससे भी बढ़कर आपको देगा। हालेलुया, आमीन। जय मसीह की सभी को। जो कोई भी मीटिंग में जुड़ना चाहता है, ऑनलाइन मीटिंग में जुड़ना चाहता है, अगर खुदा आपको अगुवाई करता है तो आप लोग वीडियो के नीचे से डिस्क्रिप्शन में से नंबर लेकर आप हमें मीटिंग में मीटिंग में जुड़ने के लिए कांटेक्ट कर सकते हो, ग्रुप में जुड़ने के लिए कुछ ग्रुप्स भी हैं, प्रेयर ग्रुप वगैरह भी हैं।
भैया जय मसीह की प्रार्थना कर देना इनके बेटे बहू की आज सालगिरह है।
हाँ हाँ, अभी प्रेयर करता हूँ।
तो दीदी है
जय मसीह की।
हाँ प्रेयर करता हूँ।
बहुत।
मैं भी प्रार्थना करवा थी मेरे आँख में बहुत काफी दर्द है।
हेलो।
चार दिन हो गया।
एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट।
हेलो भैया, हमारे हमारे पति के लिए प्रेयर
आँख में दर्द है इसके लिए प्रार्थना कर दीजिए।
अच्छा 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 अच्छा, एक मिनट अभी प्रेयर करता हूँ, सभी के लिए प्रेयर।
कीजिएगा।